हेल्लो गाइज मैं हूँ आपका दोस्त निकिल और वीवर्स के जबरदस डिमांड पर पहली बार में मेरे चैनल पर एक कॉंप्लिकेटिट साइन्स फिक्षन टीवी सीरीज और सबके फेवरेट रैटर स्टीपन्स किंग के नॉविल पर बेस अंडर दर डोम सीरीज का सीजन वन एक्स्पेन करूँगा जिसे काफी लोगों ने पसंद किया सिंस एक काफी लंबी सीरीज है इसलिए सबसे पहले शुरुआत करते सीरीज के कैरेक्टर के बैगराउंड से डेल बार्बरा ऑल्सो नोन ऐस बार्बी एक एराकी वार वेटरेन उसे मिलिटरी से निकाल दिया गया उसके एक गलती के कारण जहां अपने साती को रेस्क्यू करते दोरान स्मोक के ब्लाइडनेस में उसने अपने ही साती की जान ले ली इसलिए अब वो फिरोती का काम करता है जूलिया एक रिपोर्टर उसके एक जूट के कारण उसे उसके पिछले काम से निकाल दिया गया और अब वो अपने पती के साथ चेस्टर्स मिल्स टाउन में रहती है लिंडा एक महत्वकानशी उसके गार्डियन और टाउन के शेरिफ ड्यूक ने उसे टाउन का डेप्यूटी अपॉइंट किया है एंजी पार्ट टाइम वेटरिस उसका हमेशा से सपना है टाउन से कहीं दूर रहने का और जिसे छोटा भाई एंजी भी है जीम और जेमस बाप बेटा उनके रिलेशन्शिप में थोड़ी करवाहट है क्यूकि जेमस अब तब उनकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरा जीम टाउन का काउंसिलर अपने टाउन के लिए बहुत पॉजेसिव है जिसका इंटेंशन एक दिन टाउन को अपने कंट्रोल में रखना है ताकि वो इस टाउन को अपने तरह से सवार सके वहीं जेमस ने अपने मॉम को 9 साल पहले ही एक एकसिडेंट में खो दिया और अब वो अपने बचपन के दोस्त एंजी के पीछे प्यार में पागल है इंजीनर स्किल में टैलेंटेड डूडी फिल के साथ मिलकर दोनों लोकल रेडियो स्टेशन चलाते हैं और आखिर में टीनेजर नौरी के माता पिता बचपन में कहीं गायब हो गए और तब से उसके लेजबियन मदर्स कैरोलीन और एलिस उसकी देखबाल करते हैं तो चलिए अब शुरुवात करते हैं इसकी कहानी से सीरिस की शुरुवात एक अंडे से होती है जहां एक चूजे के अंडे से निकलने पर मानो उसकी मा हैरानी में चली जाती है और सीन बार्बी के तरफ मुड़ जाती है जो किसी की लाश दफनारा होता है वहीं एंजी और जेम्स की मेक आउट के ठीक बाद मानो एंजी को जैसे कुछ होसा जाता है और वो उसी बल उससे ब्रेक अप करने का तै करती है जिसे जेम्स सैनी पाता और बत्तमीजी करने पर उसे थपड़ खानी पड़ती है वहीं टाउन से निकलते बाक एक छोटे एक्सिडेंट के कारण बार भी वहीं फच जाता है पर उसे क्या खबर कि इस से उसकी पूरी जिंदगी बदलने वाली है क्यूंकि उसकी कुछ देर बाद भूकम के जटके महसूस होने लगते है और तूफान सा सभी तरफ छाने लगता है और फिर देखते ही देखते कि एक विशाल इन्विजिबल डॉम उनके टाउन पर गिर पड़ता है वो डॉम इतना शक्तिशाली होता है कि प्लेन और ट्रक के टकराने पर भी उस पर खरोज तक नहीं आता पूरा बानियर उसके चपेट में आधा कट कर रह जाता है और जिस पर स्टाटिक इलेक्टिसिटी की परचसी महसूस होती है जीम तुरंत रेडियो के मदद से लोगों को अलट करता है जिससे नौरी की फैमिली जो टाउन के रास्ते गुजर ही रहे थे मरते मरते बचते हैं पर इसका मतलब वो भी अब यहाँ फस गए जब जाज करने की इरादे से वो डोम के नजदीक बढ़ते हैं नौरी को अजीब अटैक आने लगता है और वो पिंग स्टार सर फॉलिंग रिपीडिडली बढ़बढ़ाने लगती है इतना कमने की जोई को भी सेम अटैक पड़ता है जब वो डोम के नजदीक आपड़ता है और दोनों को तुरंथ होस्पिटलाइस किया जाता है वहीं जूलिया को पता चलता है कि उसका पती सुबा से मिसिंग है जिसने आज ओफिस भी रिपोर्ट नहीं किया और जेम्स एंजी के प्यार में पागल एंजी को बार्बी के साथ कैशूलि बात करते देख उसे एंजी पे शक होने लगता है कि शायद बार्बी उसका नए बॉइफ्रेंड है और उसकी दिमाट में बार्बी के प्रती गुस्सा बनने लगता है और अब वो उस पर हर तरह से नजर बनाए रखने लगता है इस मुसीबत में जीम ड्यूक को मदद ओफर करता है पर ड्यूक को उस पर विश्वास नहीं होता क्यूंकि उसे जेम्स के हरकते पता होती है कि वो टाउन को कंट्रोल करने के पीछे है पर जीम उसे धमकी की तरह याद दिलाता है कि सून लोग जवाब मांगेंगे कि आखिर ज़रूरा से ज़्यादा प्रोफेन टैंक को क्यों स्टोर किया गया खास करके डोम के गिरने से पहले जीम के बातों से साफ पता चलता है कि वो ड्यूक और टाउन का रेवरेंट किसी इलीगल काम में शामिल है जिससे वो तीनों भी मुसीबत में फच सकते हैं पर ड्यूक पलट जवाब देता है कि उसने जो भी किया टाउन के भले के लिए क्या और वो उसके धमकी से नई डरने वाला पर आखिर वो क्या है हमें सून पता चलेगा उसी दोरान डूडी को उसके रिसीवर पर कोई अजीब एलियन लाइक सिगनल का पैटन सुनाई देता है जिसका वो कोई मतलब नहीं निकाल पाती दिन ढलने पर अब बार्बी और भी कन्फ्यूज कि वो कहां रहे जूलिया एज गूड सिटीजन उसे अपने घर पना देती है पर घर पहुचने पर बार्बी को पता चलता है कि जिसकी लाश उसने गाड़ी थी वो जूलिया का हस्बेंट पीटर था पर वो चुप रहने का ही ठीक समझता है और वही जेमस अपने पागलपन में एंडी को किडनाप करके कैद कर देता है क्योंकि उसका मानना होता है कि उसका बरताओ ठीक डोम की गिरने के बाद से बदला उसके हिसाब से डोम में कोई अद्रिश शक्ती है जो उसे कंट्रोल कर रही है एंजी उसे समझाने की बहुत कोशिश करती है पर सन की जेमस सबजने को तयार नहीं होता वहीं डोम की जाच करते समय ड्यू किसी गंबीर परिशाने में लिंडा से कोई सीक्रेट शेर करने बढ़ते हैं पर डोम के करीब पहुचते ही उनकी मौत हो जाती है क्योंकि डोम के स्टाटिक इलेक्टिसिटी के कारण उनके चेस में ऑपरेटेट पेस में कर एक्स्प्लोड हो जाता है और वो सीक्रेट बस एक सीक्रेट रह जाता है और उसके कुछ देर बाद साइंटिस्ट और आर्मी डोम को घहर लेते हैं पर हैरानी की बात ये कि वो किसी कारण से डोम के लोगों से बिलकुल भी कॉंटेक करने की कोशिश नहीं करते आखीर हैसा क्यू ये भी आगे रिवील होगा अब आगे फ्लैश बैक से ओडियंस को पता चलता है कि कैसी जूलिया के हस्बेंट पीटर और बार्बी में किसी कारण से जड़प होई थी जो पीटर के पास नहीं था इसलिए तुरंद उसके खोज में उसी केबिन निकल पड़ता है जो से लकीली मिल भी जाता है पर वहाँ पड़ा पीटर का गन उसे एमटी मिलता है उसे समझनी आता कि अगर पीटर को उसे मारना ही था तो उसने एमटी गन क्यू कैरी किया वहीं जेम्स भी उसका पीचा करते करते वहाँ पहुच जाता है और एंजी से दूर रहने की धंकी देने के चक्कर में दोनों में जड़प हो जाती है पर जेम्स को एक फॉर्मर मिलिटरी मैन से खानी पड़ती है अब उनकी हालात ये कि टाउन पूरी तरह से आउट ओफ कनेक्शन और उनका सहारा अब बैक अप पर चल रहा होता है लोगों में डर फेलने लगता है क्योंकि उन लोगों की हालात एक पिंजरे में कैच से कम नहीं है वो चाहे जितना भी नीचे खोद ले पर वो डोम काफी नीचे तक गया होता है और उनने कोई रास्ता नहीं मिलता बाहर निकलने का वहीं ड्यूक के मरने के बाद दोनों को रिलाइस होता है कि कहीं ड्यूक ने कोई सबूत तो नहीं छोड़ा जिससे वो फश सकते हैं इसलिए रेवरेंट तूरन ड्यूक के घर की चानबीन करने लगता है और अंत में उसे कोई confidential document भी मिलता है पर उसे नस करने के पीछे वो पूरे घर को आग लगा देता है जिसके चपेट में वो खुद आ जाता है पर वो मरते मरते बचता है अगर जिम ने चाला की से आग नहीं बुजाया होता और लिंडा ने उसे सही समय पर नहीं निकाला होता अब इस हेरोईक एक के बाद जिम टाउन के लोगों का भरुसा जीतने लगता है अब जोई और नोरी की सीजर से रिकवर करने के बाद दोनों की मुलाकात होती है जहां नोरी को जोई धीरे-धीरे पसनाने लगता है और जब दोनों एक दुसरे का हाथ थामते हैं उन्हें फिर से वोही दूसरा दोरा पड़ता है और दोनों सेम चीज बड़ड़ाने लगते हैं दूसरी तरफ जूलिया को बार्बी के बरताओं पर शक होने लगता है और छिपते छिपाते उसका बैक चेक करने पर उसे एक मैप मिलता है जहां टाउन का एक लोकेशन मार्क होता है मार्क लोकेशन फिल का घर निकलता है और उससे उसके पती का एक सीक्रेट पता चलता है कि पीटर को गैंबलिंग का लट लग गया था जिसके पीछे उसने अपनी कार और घर तक बेच दिया पैसे लोटा निकले और आखरी बार बार्बी के साथ वो उस केबिन देखा गया था जहां से कुछ डॉक्यमेंट्स मिलने पर फिलकी बाते सही निकलती है पर तबी अचानक से जूलिया को कुछ होने लगता है और वो वहीं बेहोश पढ़ जाती है उसे अब पीटर दिखाई देने लगता है लगिली बार्बी उसका पता लगा कर एन मोके पर उसे बचा लेता है पर सिर्फ जूलिया ही नहीं बलकि कई लोगों में फोटोफोबिया नाम की जान लेवा कंटैजियस बीमारी फैलने लगी जिससे अब हर तरफ अफरा तफरी मचने लगी इसलिए इससे पहले कि ये बीमारी और भी लोगों में फैले जिम जेम्स को होस्पिटल के निगरानी पर लगा देता है कि कोई भी अफेक्टेट परसन होस्पिटल से ना निकले पर लगीली कुछ लोगों पर इसका असर नहीं होता क्यूंकि उन्होंने अपने लाइफ में इसका वैक्सिन एक बार लिया था सबसे खुशी की बात कि इस बीमारी को एंटिबायोटिक से क्योर किया जा सकता है इसलिए जिम और बार्बी तुरन टाउन के एक लोटे फार्मसी पहुचते हैं पर किसी इने स्टोर को पहले ही लूट लिया होता है ट्रेस करने पर उन्हें पता चलता है कि इसके पीछे अंधविश्वास रेवेरेंट का हाथ है जिसका मानना है कि ये सब भगवान का प्लान है और उन्हें उनके प्लान से छेड़कानी नहीं करनी चाहिए लखिली दोनों उसे मेट्स को डेस्टोई करने से पहले रोक लेते हैं पर इसके कारण रेवेरेंट की जिम से दुश्मनी बन जाती है जिसका परिणाम उसे आगे पता चलेगा वहीं हॉस्पिटल में पेशन्स घबराये बाहर जाने की जबरजस्ती करने लगते है पर जेम्स उन्हें स्मार्टली और नौन वाइनटली काम करने में सफल हो जाता है जिससे इंप्रेस होकर लिंडा उसे टाउन का नया डेपुटी बनाने का तेह करती है ये सब चल ही रहता है कि ये दोनों अपने सीजर से फिर से रिकवर करने के बाद उन्हें कन्फूजन होता है कि एक दूसरे के हाथ लगाने से ही उन्हें अटैक कैसे आ सकता है और वो दोनों सेम चीज़ कैसे बढ़ बढ़ा सकते हैं इसलिए दोनों प्लान करते हैं फिर से अटैक में जाने का पर इस बार वो अटैक को रेकॉर्ड करने का तेह करते हैं और recorded clip को इस बार देखने के बाद वो एक अजीब discovery करते हैं जिसका जोई को कुछ याद ने कि उसने ऐसा भी कुछ किया था अगली सुबा होश आने पर जूलिया बार्बी को confirm करती है कि वो आखरी बार पीटर से मिला था तो उसने उससे इतनी ज़रुरी जानकारी कैसे चिपा रखी आखिर पीटर उससे मिलने के बाद कहां गया पर बार्बी डर के मारे उससे अब भी सच्चाई नहीं बताता इसी दोरान अब भी कैद में NG के escape करने के कोशिश में गलती से pipeline तूट जाती है और अब chamber धीरे धीरे पानी से भरने लगता है Luckily उसकी चीक pipe के तुरू जीम सुन लेता है और अपने बेटे का करतू देख वो हैरान हो जाता है पर जीम अब बड़ी दुविदा में होता है कि वो उसे कैद रखे या जाने दे क्योंकि इससे जेम्स को जेल और खास करके उसका नाम खराब होगा और टाउन के लोग उसे as a leader की तरह नहीं देखेंगे इसलिए वो सिर्फ उसे डूबने से बचाता है और उसे कैद में बनाये रखता है अब अगले दिन जोई अपने डिस्कवरी से ये निरिणे निकालता है कि शायद डॉम अलाइव है जो उन्हें कुछ बताने की कोशिश कर रहा है इसलिए दोनों जब करीब होते हैं उनकी इर्दगिर्ध तेस फ्रीक्विंसी महसूस होती है सबसे बड़ी खोच की उनके घर के करीब डॉम के हिस्से पर मोनाग बटरफ्लाइस चाने लगे जिसमें आर्बी भी खास इंटरस दिखाती है नौरी के हिसाब से कहीं उनका डॉम एक कोकून की तरह तो नहीं कोकून की बेसिक जानकरीदू तो कैटिपिलर या तितली अपने जीवन वर्ष में कोकून बनते हैं जिसमें से कुछ दिन बाद एक खूपसूरत मोनार्क तितली जनम लेता है पर कोकून का डॉम से क्या संबंद है हमें ये आगे पता चलेगा इतना कम नहीं कि जूलिया को डूडी के रिसीवर पर मिलिटरी का अजीब संदेश कैच होता है वहीं रेवरेंट को भी अपने हीरिंग मशिन पर मोयाब नाम का अजीब संदेश तुनाई देने लगता है जो उसकी हिसाब से उनके लिए भगवान का संदेश है और सीरीज की ये एपिसोड यहीं एंड हो जाती है अगर आपको इसके आगे का एपिसोड देखना है तो इसका लिंक मैंने आई बेटन और डिस्क्रिप्शन में में मेंचन किया है प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक और कमेंट करना ना बुले क्यूंकि कड़ी मैंने के बाद आपके रिक्वेस्ट पर ये वीडियो बनाई है और यदि आप मुझे सपोर्ट करना चाते हो तो अपने दोस्तों से वीडियो शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बुले